बच्चों, आज का टॉपिक है टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर, यानी सेमीकंडक्टर अर्धचालक के प्रकार। तो टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर दो प्रकार के होते हैं। एक हो गया प्योर सेमीकंडक्टर। प्योर सेमीकंडक्टर को हिंदी में शुद्ध अर्धचालक या नैज अर्धचालक कहते हैं। इसको इंग्लिश में प्योर सेमीकंडक्टर या इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं। और दूसरा टाइप हो गया डॉप्ड सेमीकंडक्टर। डॉप्ड सेमीकंडक्टर वैसा सेमीकंडक्टर होता है जब हम प्योर सेमीकंडक्टर में कुछ इंप्योरिटी मिलाते हैं, कुछ अशुद्धि मिलाते हैं, यानी कोई दूसरा एलिमेंट मिला देते हैं, तो उस तरह के सेमीकंडक्टर को हम डॉप्ड सेमीकंडक्टर या एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर या फिर इम्प्योर सेमीकंडक्टर कहते हैं। हिंदी में अशुद्ध, अशुद्ध मतलब इम्प्योर, और मादित अर्धचालक, मादित मतलब हो गया डॉप्ड, डॉप्ड सेमीकंडक्टर मतलब मादित अर्धचालक। तो सेमीकंडक्टर का दो टाइप हो गया, प्योर और इम्प्योर। इम्प्योर सेमीकंडक्टर को ही हम डॉप्ड सेमीकंडक्टर कहते हैं। अब देखिए, जो प्योर सेमीकंडक्टर होता है उसमें एन ई बराबर एन एच होता है, यानी number of free electrons in conduction band is equal to number of holes in valence band. इसको आप डायग्राम से समझिए। यहां पर देखिए, ये वैलेंस बैंड है, ये कंडक्शन बैंड है। तो रूम टेम्परेचर पर क्या होता है कि कुछ इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाता है, बहुत कम इलेक्ट्रॉन फ्री होता है लेकिन होता है। इसलिए रूम टेम्परेचर पर सेमीकंडक्टर से करंट फ्लो होता है, लेकिन बहुत कम फ्लो होता है, यानी इसकी कंडक्टिविटी बहुत कम होती है, पुअर होती है। तो यहाँ पर ये दोनों इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया, ये चला गया कंडक्शन बैंड में, यहाँ पे दो होल बच गया। फिर ये दोनों इलेक्ट्रॉन भी फ्री होके चला गया कंडक्शन बैंड में, यहाँ पे दो होल बच गया। बाकी इलेक्ट्रॉन को इतना अधिक एनर्जी नहीं मिल पाया ताकि ये कंडक्शन बैंड में जा पाए, तो रूम टेम्परेचर पर केवल चार ही इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ। इसको कहेंगे four thermally generated electron hole pair. यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और होल का जो पेयर है, चार इलेक्ट्रॉन और चार होल, ठीक है। नीचे वाले इलेक्ट्रॉन को बाउंड इलेक्ट्रॉन कहते हैं, यह सब बंधा हुआ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ N E is equal to N H, मतलब इलेक्ट्रॉन की संख्या और होल की संख्या बराबर होती है। तो कौन से इलेक्ट्रॉन की संख्या? इस फ्री इलेक्ट्रॉन की संख्या, इसकी बात मैं कर रहा हूं। कंडक्शन बैंड में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है वो वैलेंस बैंड के होल की संख्या के बराबर होती है। ऐसा प्योर सेमीकंडक्टर में होता है, लेकिन डॉप्ड सेमीकंडक्टर में ऐसा नहीं होता है। एन ई और एन एच कभी बराबर नहीं होता है। या तो एन ई बड़ा होगा एन एच से, या तो इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक होगी होल की संख्या से, या फिर एन एच बड़ा होगा एन ई से, यानी होल की संख्या अधिक होगी इलेक्ट्रॉन की संख्या से। तो डॉप्ड सेमीकंडक्टर, जिसको हम एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर या इम्प्योर सेमीकंडक्टर भी कहते हैं, यह दो टाइप का होता है। एक हो गया एन टाइप, एक हो गया पी टाइप। एन टाइप का मतलब हो गया निगेटिव टाइप, पी टाइप का मतलब हो गया पॉजिटिव टाइप। एन टाइप किसको कहेंगे? जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो होल की संख्या से। पॉजिटिव टाइप किसको कहेंगे? जिसमें होल की संख्या अधिक हो इलेक्ट्रॉन की संख्या से। अब देखिए, इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज पार्टिकल है, तो निगेटिव टाइप कब कहलाएगा? जब इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो, यानी N E greater than N H. और पॉजिटिव टाइप कब कहलाएगा? जब होल की संख्या अधिक हो, क्योंकि होल पे पॉजिटिव चार्ज माना गया है। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या, ये कौन सा इलेक्ट्रॉन की संख्या है? ये कंडक्शन बैंड में फ्री इलेक्ट्रॉन की संख्या। कंडक्शन बैंड में फ्री इलेक्ट्रॉन की संख्या जब अधिक हो वैलेंस बैंड के होल की संख्या से, तो ऐसे कंडक्टर को हम एन टाइप सेमीकंडक्टर कहेंगे। और जब वैलेंस बैंड में होल की संख्या, क्योंकि होल हमेशा वैलेंस बैंड में ही बनता है, तो जब वैलेंस बैंड में होल की संख्या अधिक हो जाए कंडक्शन बैंड के इलेक्ट्रॉन की संख्या से, तो ऐसे कंडक्टर को हम पी टाइप कहते हैं। तो जो आपका इम्प्योर सेमीकंडक्टर है, इसी को हम डॉप्ड सेमीकंडक्टर या एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं, यानी अशुद्ध अर्धचालक। दो प्रकार के हो गए, एक एन टाइप, एक पी टाइप। एन टाइप में इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक होती है होल से, और पी टाइप में होल की संख्या अधिक होती है इलेक्ट्रॉन से। देखिए डॉपिंग, डॉपिंग को हिंदी में मादन बोलते हैं। तो डॉपिंग क्या है? जब किसी प्योर सेमीकंडक्टर में हम इंप्योरिटी मिलाते हैं, और याद रखिएगा इंप्योरिटी हमेशा बहुत स्मॉल अमाउंट में मिलाया जाता है। मान लीजिए हमारे पास एक प्योर सेमीकंडक्टर है, ठीक है, जैसे मान के चलो सिलिकॉन का एक टुकड़ा है, उस सिलिकॉन के टुकड़े में अगर हम थोड़ा सा एकदम फास्फोरस मिला दें या एल्युमिनियम मिला दें तो वो जो हमने मिलावट किया उसको हम इम्प्योरिटी कहते हैं, यानी अशुद्धि। और ये जो प्रोसेस है मिलावट का, इसी प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, डॉपिंग। तो डॉपिंग क्या है? The process of adding impurity to a pure semiconductor is called doping. यानी प्योर सेमीकंडक्टर में इम्प्योरिटी मिलाने की प्रक्रिया को हम डॉपिंग कहते हैं। और यह इम्प्योरिटी बहुत स्मॉल अमाउंट में मिलाया जाता है, पीपीएम में मिलाया जाता है, पीपीएम यानी पार्ट पर मिलियन। पर मिलियन का मतलब एक मिलियन, एक मिलियन का मतलब दस लाख, यानी दस लाख प्योर सेमीकंडक्टर एटम में एक पार्ट या दो पार्ट इंप्योरिटी मिलाया जाता है। यानी मान के चलिए हमारे पास सिलिकॉन का एक शुद्ध टुकड़ा है, उसमें केवल सिलिकॉन है, यानी प्योर सेमीकंडक्टर है। सिलिकॉन और जर्मेनियम ये दोनों प्योर सेमीकंडक्टर है। तो मान लीजिए सिलिकॉन का एक टुकड़ा है, उस टुकड़े में करोड़ों सिलिकॉन परमाणु है, तो 10 लाख सिलिकॉन परमाणु में हम एक परमाणु इंप्योरिटी का मिलाएँगे, 20 लाख में दो परमाणु इंप्योरिटी का मिलाएँगे, 30 लाख में तीन एटम इंप्योरिटी का मिलाएँगे। इंप्योरिटी उसको कहते हैं जो बाहर से हम मिलाते हैं, जैसे फास्फोरस मिला दें या एल्युमिनियम मिला दें या बोरन मिला दें, कोई भी दूसरा एलिमेंट जो कि बहुत थोड़े मात्रा में मिलावट किया जाता है, तो उस इंप्योरिटी को हम डॉपेंट कहते हैं। डॉपेंट को हिंदी में क्या कहेंगे? मादक। डॉपेंट होता है impurity atoms are called dopants, मतलब जो बाहर से हम अशुद्धि मिलाते हैं उस अशुद्धि को हम डॉपेंट कहते हैं, हिंदी में मादक कहते हैं। और यह मिलाने की प्रक्रिया को मादन कहते हैं। और मिक्सिंग करने के बाद जो सेमीकंडक्टर हमारे पास आएगा वो इम्प्योर सेमीकंडक्टर आएगा, जिसको हम डॉप्ड सेमीकंडक्टर या मादित अर्धचालक कहेंगे। लेकिन सवाल है डॉपिंग क्यों करते हैं, वाई डॉपिंग इज नेसेसरी? यह क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि why doping is necessary, doping क्यों आवश्यक है, मादन क्यों किया जाता है शुद्ध अर्धचालक का, प्योर सेमीकंडक्टर में हम इंप्योरिटी क्यों मिलाते हैं। तो आप जानते हैं कि जो प्योर सेमीकंडक्टर होता है वो रूम टेम्परेचर पर उसकी कंडक्टिविटी कम होती है, क्योंकि कमरे के तापमान पर किसी प्योर सेमीकंडक्टर में बहुत कम फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, बहुत कम। इसके कारण इससे माइक्रो एम्पियर में करंट फ्लो होता है। तो इतना कम कंडक्टिविटी होता है रूम टेम्परेचर पर कि इससे कोई भी इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं बनाया जा सकता है। इसीलिए इसके कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए दो तरीका है। एक तरीका है हमने बताया कि इसको गर्म करिए, गर्म करिएगा तो बहुत सारा इलेक्ट्रॉन फ्री होगा तो इससे कंडक्टिविटी बढ़ेगी। लेकिन गर्म करने से फिर दूसरा प्रभाव भी हो सकता है। हम चाहते हैं बिना गर्म किए यानी रूम टेम्परेचर पर ही इसकी कंडक्टिविटी बढ़ जाए, तो इसके लिए क्या करना होगा, डॉपिंग करना होगा।
क्योंकि टेम्परेचर बढ़ाने से तो फिर वो दूसरा बात होगा कि अब उसको गर्म करिए, टेम्परेचर बढ़ाइए, तो जो आप डिवाइस बनाएँगे तो वो डिवाइस तब काम करेगा जब उसको हम गर्म करेंगे। तो ये तरीका उतना अच्छा नहीं है। एक तरीका है डॉपिंग का। जब हम डॉपिंग करते हैं, जब हम इम्प्योरिटी मिक्स करते हैं, तो उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की संख्या या होल की संख्या कमरे के ही तापमान पर बढ़ जाती है। तो सीधा इसका जवाब है, डॉपिंग क्यों ज़रूरी है? To improve conductivity of pure semiconductor, SC का मतलब सेमीकंडक्टर, एट रूम टेम्परेचर, यानी कि कमरे के तापमान पर प्योर सेमीकंडक्टर के कंडक्टिविटी को इंप्रूव करने के लिए, यानी उसको बढ़ाने के लिए। कमरे के तापमान पर शुद्ध अर्धचालक की चालकता कम होती है, इसकी चालकता को बढ़ाने के लिए हम लोग डॉपिंग करते हैं। अब देखिए, जो अशुद्धि आप मिलाते हैं उसको डॉपेंट कहते हैं। डॉपेंट दो प्रकार का होता है, एक होता है पेंटावेलेंट डॉपेंट यानी पंच संयोजी अशुद्धि, और एक होता है ट्राइवेलेंट डॉपेंट यानी त्रिसंयोजी अशुद्धि। तो पेंटावेलेंट जिसकी वैलेंसी पाँच हो, जैसे फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, ये सब सिंबल है इसका। फास्फोरस का सिंबल पी, आर्सेनिक का ए एस, एंटीमनी का एस बी, एसेट्रा। ट्राइवेलेंट हो गया जिसकी वैलेंसी तीन हो, जैसे aluminium A L, boron B, indium I N, etcetera. ठीक है, तो डोपेंट भी दो प्रकार का हो गया, एक हो गया पेंटावेलेंट, एक हो गया ट्राइवेलेंट। अब देखिए, सिलिकॉन या जर्मेनियम, सिलिकॉन या जर्मेनियम ये टेट्रावेलेंट होता है। आपको स्टार्टिंग में ही पढ़ाए थे फर्स्ट क्लास में कि सिलिकॉन या जो जर्मेनियम होता है ये प्योर सेमीकंडक्टर है और इसकी वैलेंसी चार होती है, टेट्रावेलेंट होता है। इसका क्रिस्टल स्ट्रक्चर भी दिखाए थे किस तरह ये चार इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में लगाता है। फास्फोरस, फास्फोरस पेंटावेलेंट है क्योंकि फास्फोरस जो है इसकी एटॉमिक नंबर पंद्रह है, दो आठ पाँच, तो आप देख रहे हैं इसकी वैलेंसी पाँच है, तो ये पेंटावेलेंट हो गया। एल्युमिनियम, एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर तेरह है, दो आठ तीन, तो इसकी वैलेंसी तीन है। तो जो हमारा प्योर सेमीकंडक्टर है, प्योर सेमीकंडक्टर की वैलेंसी है चार, प्योर सेमीकंडक्टर की वैलेंसी है चार, लेकिन जो हम इंप्योरिटी मिक्स करते हैं वो या तो पेंटावेलेंट होगा या फिर ट्राइवेलेंट होगा। अब यहाँ पर इसको याद रखिए, चार से एक बढ़ा दो तो पाँच होता है और चार में एक घटा दो तो तीन होता है। इसका मतलब जो डोपेंट मिलाते हैं, जो अशुद्धि मिलाते हैं, तो अशुद्धि दो प्रकार का मिलाते हैं, या तो पेंटावेलेंट डोपेंट होगा या ट्राइवेलेंट डोपेंट होगा। पेंटावेलेंट की वैलेंसी पाँच, ट्राइवेलेंट की वैलेंसी तीन। और जिसमें मिलाते हैं, किसमें मिलाते हैं? प्योर सेमीकंडक्टर में मिलाते हैं, यानी सिलिकॉन या जर्मेनियम में ये मिलाया जाता है, तो सिलिकॉन या जर्मेनियम टेट्रावेलेंट होता है, यानी जो प्योर सेमीकंडक्टर है वो हमारा टेट्रावेलेंट है, और जो हम इंप्योरिटी मिलाते हैं, जो डोपेंट मिलाते हैं, वो या तो पेंटावेलेंट मिलाएँगे या फिर ट्राइवेलेंट मिलाएँगे। ठीक है, अब इसको ऐसे समझिए, सिलिकॉन या जर्मेनियम की वैलेंसी चार है, ठीक, तो जब सिलिकॉन या जर्मेनियम में हम थोड़ा सा फास्फोरस मिलाएँगे तो यह फास्फोरस सिलिकॉन या जर्मेनियम के साथ क्या करेगा, साझेदारी में भाग लेगा। तो चूँकि सिलिकॉन क्या है, टेट्रावेलेंट, इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। फास्फोरस क्या है, पेंटावेलेंट, पाँच, तो इस पाँच में से तो चार चला जाएगा बॉन्ड बनाने में, यानी शेयरिंग में, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास एक्स्ट्रा रहेगा, यही एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो है ना बढ़ जाएगा, यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो जाएगी होल की संख्या से, इसी कारण एन टाइप सेमीकंडक्टर बनेगा। क्योंकि पेंटावेलेंट का मतलब होता है जिसकी वैलेंसी पाँच हो, हमें ज़रूरत है चार इलेक्ट्रॉन की, लेकिन यहाँ पर है पाँच, यानी एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है। अगर दो फास्फोरस एटम मिलाएँगे तो हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होगा, तीन फास्फोरस एटम मिलाएँगे तो तीन इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होगा। मान लीजिए पचास हज़ार फास्फोरस एटम मिलाएँगे तो पचास हज़ार इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा, यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो जाएगी होल की संख्या से। तो कौन सा सेमीकंडक्टर बनेगा, एन टाइप। इसका मतलब जब भी हम किसी प्योर सेमीकंडक्टर में पेंटावेलेंट डोपेंट मिलाएँगे तो हमारा कौन सा सेमीकंडक्टर बनेगा, एन टाइप। लेकिन ट्राइवेलेंट, ट्राइवेलेंट की वैलेंसी तीन, तो जब किसी ट्राइवेलेंट डोपेंट को जैसे एल्युमिनियम को हम प्योर सेमीकंडक्टर में मिक्स करेंगे तो यह एल्युमिनियम को चार इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्योंकि ये टेट्रावेलेंट में मिक्स कर रहे हैं तो चार चाहिए, लेकिन इसके पास है कितना, तीन, यानी एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो एक इलेक्ट्रॉन की कमी को होल कहते हैं, इलेक्ट्रॉन द्वारा छोड़े गए रिक्त स्थान को होल कहते हैं, जिस पे पॉजिटिव चार्ज माना जाता है। तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, यानी इसके पास एक एक्स्ट्रा होल है, यानी होल की संख्या अधिक हो गई इलेक्ट्रॉन की संख्या से, इसलिए कौन सा सेमीकंडक्टर बनेगा, पी टाइप।
पी टाइप का मतलब हो गया पॉजिटिव टाइप, यानी होल अधिक होना चाहिए। इसके लिए कौन सा इंप्योरिटी मिलाना होगा? ट्राइवेलेंट। तो जब किसी प्योर सेमीकंडक्टर में ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी मिलाते हैं, ट्राइवेलेंट यानी जिसकी वैलेंसी तीन हो, तो वो हमेशा पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाता है। और जब किसी प्योर सेमीकंडक्टर में हम पेंटावेलेंट इंप्योरिटी मिलाते हैं तो एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। इसको याद रखने का तरीका है पेंटावेलेंट, यानी एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो गई तो एन टाइप बनेगा, निगेटिव टाइप। ट्राइवेलेंट यानी एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, क्योंकि हम मिक्स कर रहे हैं किसमें, टेट्रावेलेंट में, यही है ना प्योर सेमीकंडक्टर। इसमें जब आप एल्युमिनियम मिक्स करिएगा तो इसको भी तो चार चाहिए इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में भाग लेने के लिए, लेकिन इसके पास है केवल तीन, तो एक इलेक्ट्रॉन की कमी को होल कहते हैं। अब मान लीजिए दो एल्युमिनियम एटम है तो दो होल एक्स्ट्रा हो गया, तीन एल्युमिनियम एटम है तो तीन होल एक्स्ट्रा हो गया, तो होल की संख्या बढ़ जाती है इलेक्ट्रॉन की संख्या से, इसीलिए पी टाइप बनता है। तो ये सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ सकता है कि एन टाइप सेमीकंडक्टर में किसकी संख्या अधिक होती है, तो भाई इलेक्ट्रॉन की संख्या। पी टाइप में किसकी संख्या अधिक होती है, होल की संख्या। एन टाइप सेमीकंडक्टर का निर्माण कैसे होता है, तो जब हम प्योर सेमीकंडक्टर में पेंटावेलेंट इंप्योरिटी मिलाते हैं, कौन सी इंप्योरिटी मिलाते हैं, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी को ही डोपेंट कहते हैं। और जब प्योर सेमीकंडक्टर में हम ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी मिलाते हैं तो पी टाइप बनता है। ठीक है, अब थोड़ा सा क्रिस्टल में समझिए, हम एन टाइप सेमीकंडक्टर का बात कर रहे हैं, निगेटिव टाइप। तो एन टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए क्या तरीका है, प्योर सेमीकंडक्टर में आप पेंटावेलेंट इंप्योरिटी मिलाइए। ठीक है, तो ये हमारा सिलिकॉन का टुकड़ा है जिसके अंदर बहुत सारे सिलिकॉन एटम है और सिलिकॉन की वैलेंसी चार है, इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है जो शेयरिंग में इस तरह से भाग ले रहा है। प्रत्येक सिलिकॉन अपना एक एक इलेक्ट्रॉन चारों तरफ देकर बॉन्ड बनाने में बॉन्ड बनाने में यूज कर रहा है। अब इसमें आपने बहुत थोड़ा सा फास्फोरस मिला दिया, मान लो ये फास्फोरस एटम है तो फास्फोरस के पास पांच इलेक्ट्रॉन है, जिस, जिस पांच में से इसने चार खर्च कर दिए शेयरिंग में, एक इलेक्ट्रॉन फास्फोरस ने इधर दिया, एक इलेक्ट्रॉन इधर दिया, एक इधर दिया, एक इधर दिया। ये सिलिकॉन ने एक इलेक्ट्रॉन इधर दिया, एक इधर दिया, एक इधर दिया, एक इधर दिया। फास्फोरस के पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, ये पांचवां इलेक्ट्रॉन। ये जो फास्फोरस के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन ना तो बॉन्ड में बंधा हुआ है, अगर बॉन्ड में बंध जाता तो ये बंधा हुआ इलेक्ट्रॉन कहलाता, और इस इलेक्ट्रॉन को हम कहाँ दिखाते, वैलेंस बैंड में, यानी नीचे वाले बैंड में।
तो यह इलेक्ट्रॉन ना तो बॉन्ड में भाग ले रहा है और ना पूरी तरह से फ्री है। अगर ये पूरी तरह से फ्री होता तो इसको हम कंडक्शन बैंड में दिखाते, लेकिन ये जो इलेक्ट्रॉन है, आपको हम पहले क्लास में बताए थे कि जितना भी बंधा हुआ इलेक्ट्रॉन है सबको हम वैलेंस बैंड में दिखाते हैं और जितना भी फ्री इलेक्ट्रॉन है सबको हम कंडक्शन बैंड में दिखाते हैं। लेकिन जरा आप सोचिए, फास्फोरस की वैलेंसी पाँच है, इसके पास पाँच इलेक्ट्रॉन है, पाँच में से चार इसने बॉन्ड बनाने में यूज़ कर लिए, इसके पास जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है वो ना तो बॉन्ड बनाने में यूज हुआ और ना पूरी तरह से फ्री है, लेकिन ये लगभग फ्री है। यह जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है पूरी तरीके से फ्री नहीं है लेकिन लगभग फ्री है। तो लगभग फ्री है इसका मतलब इसको थोड़ा सा एनर्जी मिलेगा, ये फ्री हो जाएगा। तो इसका एनर्जी जो है कंडक्शन बैंड के जस्ट नीचे होता है। इस पांचवें इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कंडक्शन बैंड से थोड़ा सा ही नीचे होता है यहां पर। अच्छा, एक बात और बताइए, फास्फोरस के पास पांच इलेक्ट्रॉन है, यानी इसके पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, चार को तो इसने यूज कर लिया शेयरिंग में, एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, यानी ये एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, किसी को दे सकता है, इसीलिए हम फास्फोरस को डोनर एटम भी कहते हैं, डोनर एटम या डोनर इंप्योरिटी। हिंदी में कहेंगे दाता अशुद्धि, दाता माने देने वाला। फास्फोरस को हम, या जितना भी पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है वो सब डोनर है। जितना भी पेंटावेलेंट है, जिसकी वैलेंसी पाँच है, जिसके पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो गया, क्योंकि चार तो शेयरिंग में जाएगा, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, तो वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन दे सकता है, इसलिए इसको हम डोनर इंप्योरिटी कहते हैं, दाता अशुद्धि। लेकिन जितना भी ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी है, जैसे एल्युमिनियम है, बोरन है, इंडियम है, तो ये सब ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी के पास तीन ही इलेक्ट्रॉन है, तो यह एक इलेक्ट्रॉन की इसके पास कमी है, तो इसका मतलब इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये एक्सेप्ट करता है, इसलिए इसको एक्सेप्टर इंप्योरिटी कहते हैं। कौन सा इंप्योरिटी कहते हैं? एक्सेप्टर इंप्योरिटी या एक्सेप्टर डोपेंट। एक्सेप्टर मतलब लेने वाला, एक्सेप्ट करने वाला, इसको हिंदी में ग्राही अशुद्धि कहते हैं। तो समझिएगा, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी को हम डोनर कहेंगे और ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी को एक्सेप्टर कहेंगे। क्यों? क्योंकि जिसकी वैलेंसी तीन होगी उसको एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए होगा, तब ना चार होगा, तो ये एक्सेप्ट करेगा एक इलेक्ट्रॉन को। जबकि जिसकी वैलेंसी पांच होगी उसके पास तो ऑलरेडी एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो वो डोनेट करेगा, इसलिए उसको डोनर इंप्योरिटी कहते हैं। इसका मतलब जब हम प्योर सेमीकंडक्टर में कोई डोनर इंप्योरिटी मिलाते हैं, डोनर जो डोनेट कर सकता है इलेक्ट्रॉन को, तो हमारा एन टाइप बनेगा। जबकि प्योर सेमीकंडक्टर में कोई एक्सेप्टर इंप्योरिटी मिलाते हैं जो एक्सेप्ट कर सकता है इलेक्ट्रॉन को, तो हमारा पी टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। एक्सेप्टर इंप्योरिटी का मतलब हो गया ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी और डोनर इंप्योरिटी का मतलब हो गया पेंटावेलेंट। तो अब कहानी समझिए, ये जो फास्फोरस के पास पांचवा इलेक्ट्रॉन है, ये लगभग फ्री है। तो अगर पूरी तरीके से फ्री होता तो इसको हम कंडक्शन बैंड में कहीं दिखाते, लेकिन ये लगभग फ्री है, इसका मतलब इसको फ्री करने के लिए थोड़ा सा और एनर्जी चाहिए। तो इसका जो एनर्जी लेवल होगा वो कंडक्शन बैंड से थोड़ा सा नीचे होगा। इसको हम ईडी कहते हैं। ईडी का मतलब, डी का मतलब हो गया डोनर एटम। तो ये जो डोनर एटम है फास्फोरस, इसकी एनर्जी लेवल कंडक्शन बैंड से थोड़ी सी नीचे होती है। तो यहाँ पर जो फास्फोरस एटम है, इसको हम यहाँ पर ऐसे दिखाते हैं, ये फास्फोरस एटम हो गया और इसके पास ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है। अब जरा सोचिए कमरे के तापमान पर क्या होगा। ये टॉपिक पूरा समझने वाला है, एकदम समझिए। कमरे के तापमान पर यहाँ का दो इलेक्ट्रॉन फ्री होके यहाँ चला गया, तो यहाँ दो होल बच गया, ठीक है। लेकिन नीचे वाला इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं हो पाया, क्योंकि नीचे वाले इलेक्ट्रॉन को इतना एनर्जी नहीं मिल पाया कि वो फ्री हो सके। तो यानी केवल दो इलेक्ट्रॉन और दो होल बना, दो इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में और दो होल वैलेंस बैंड में। तो तब तो इलेक्ट्रॉन की संख्या और होल की संख्या बराबर हो गई। तो ये तो इम्प्योर सेमीकंडक्टर नहीं हुआ या एन टाइप नहीं हुआ। तो अब समझिए, फास्फोरस के पास जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है, इसको कमरे के तापमान पर क्या इतना एनर्जी मिलेगा कि ये फ्री हो जाए? तो जरा सोचिए, जब यह इलेक्ट्रॉन फ्री होके यहाँ जा सकता है, यानी इतना सारा एनर्जी गैप को क्रॉस करके ये फ्री हो सकता है, तो क्या ये इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं होगा? इसको फ्री होने के लिए तो थोड़ा सा एनर्जी चाहिए। तो कमरे के तापमान पर फास्फोरस का ये जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है, ये फ्री होके इसमें चला जाता है। तो चूंकि ये इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, इसलिए इस पे कौन सा चार्ज आएगा? Positive charge. ये पांचवा इलेक्ट्रॉन यहां से हट गया। अब मान लीजिए पूरे क्रिस्टल में एक ही फास्फोरस परमाणु तो नहीं है। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल पच्चीस हजार फास्फोरस एटम है, लेकिन यहां पर हम मान रहे हैं चार phosphorus atom, one two three four. तो ये चारों फास्फोरस एटम का जो ये फिफ्थ इलेक्ट्रॉन है, ये कमरे के तापमान पर फ्री हो जाएगा, इजीली फ्री हो जाएगा। तो one two three and four, ये सब आयोनाइज हो गया। जितना भी फास्फोरस एटम है सब इजीली आयोनाइज हो जाता है रूम टेम्परेचर पर। कारण कि फास्फोरस एटम का जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है उसको बहुत कम एनर्जी चाहिए फ्री होने के लिए। तो कमरे के तापमान पर सभी फास्फोरस परमाणु अपना पांचवा इलेक्ट्रॉन बिल्कुल मुक्त करते हैं, यानी ये सभी मुक्त हुए इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाते हैं? कंडक्शन बैंड में फ्री होकर। तो ये जो कमरे के तापमान पर ये वाला इलेक्ट्रॉन पूरी तरह फ्री होकर यहाँ चला आया, यहाँ से भी दो इलेक्ट्रॉन निकल के फ्री हो गया, यहाँ पर दो होल बन गया। यानी वैलेंस बैंड में कितना होल बन रहा है? दो होल। लेकिन कंडक्शन बैंड में कितना इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया? तीन। अब यहाँ पर देखिए आप, कंडक्शन बैंड में गिनिए तो कितना इलेक्ट्रॉन है? One two three four five six, छह इलेक्ट्रॉन है। वैलेंस बैंड में होल केवल दो है। इसका मतलब number of electron in conduction band is greater than the number of hole in valence band. Conduction band में इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो गई, वैलेंस बैंड में होल की संख्या कम है। ये कहां से अधिक हो गया? स्टार्टिंग में तो दो इलेक्ट्रॉन यहां से फ्री हो गया था रूम टेम्परेचर पर, बाकी इलेक्ट्रॉन को चूंकि ज़्यादा एनर्जी चाहिए, अब यहां से फ्री होकर यहां आने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए, तो ये सब फ्री नहीं हो पाया। लेकिन कमरे के तापमान पर ये फास्फोरस एटम तो आयोनाइज होगा, क्योंकि इसकी एनर्जी लेवल कंडक्शन बैंड के थोड़ी सी ही नीचे है। तो इसका मतलब वन टू थ्री फोर, ये चार इलेक्ट्रॉन यहाँ से मिल गया इसको, तो चार इलेक्ट्रॉन चार फास्फोरस से मिला और दो इलेक्ट्रॉन तो थर्मली जनरेटेड है रूम टेम्परेचर पर जो नेचुरली जनरेटेड होता है। तो छः इलेक्ट्रॉन आपका कंडक्शन बैंड में हो गया, जबकि वैलेंस बैंड में सिर्फ दो होल है। तो इसका मतलब एन टाइप सेमीकंडक्टर किसको कहेंगे? जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक हो किससे? होल की संख्या से। कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन की संख्या वैलेंस बैंड के होल की संख्या से अधिक हो, यही हो गया आपका एन टाइप। तो एन टाइप सेमीकंडक्टर कब बनता है? जब हम प्योर सेमीकंडक्टर में डोनर इंप्योरिटी मिलाते हैं, डोनर यानी पेंटावैलेंट इंप्योरिटी मिलाते हैं। अब यहां पर देखिए, ये प्योर सेमीकंडक्टर है, लेकिन इसमें हमने थोड़ा सा इंप्योरिटी मिलाया है, एल्युमिनियम मिलाया है। तो एल्युमिनियम क्या है? ट्राइवेलेंट। तो तीन इलेक्ट्रॉन, इसकी वैलेंसी तीन है, तो तीन इलेक्ट्रॉन तो शेयरिंग में चला गया, एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, उसको हम क्या कहेंगे? होल। एल्युमिनियम के पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, अगर इसके पास चार इलेक्ट्रॉन होता तो ये चारों तरफ शेयरिंग में लगा पाता, लेकिन तीन इलेक्ट्रॉन के कारण तीन साइड तो शेयरिंग में गया, एक तरफ ये इस सिलिकॉन ने एक इलेक्ट्रॉन दिया, एल्युमिनियम के पास इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, यानी इलेक्ट्रॉन की कमी को क्या कहेंगे? होल। तो एल्युमिनियम के पास क्या है? एक होल है, जिसका एनर्जी, जिसका एनर्जी वैलेंस बैंड के जस्ट ऊपर होता है, यहां पर होता है, वैलेंस बैंड के जस्ट ऊपर, तो इसको कहेंगे ई ए, यानी energy level of acceptor atom. Acceptor मतलब जो ट्राइवेलेंट है, जैसे एल्युमिनियम है, तो एल्युमिनियम के पास एक होल है, ये रहा एल्युमिनियम ए एल, इसके पास एक होल है। अब जरा सोचिए, कमरे के तापमान पर यहां से दो इलेक्ट्रॉन फ्री होकर यहां चला गया, लेकिन बाकी इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं हो पाया, ठीक है।
क्योंकि उतना अधिक एनर्जी इसको नहीं मिल पाया तो ये फ्री नहीं हो पाया। तो दो इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में है और दो होल वैलेंस बैंड में है। लेकिन जब आप एल्युमिनियम मिक्स करेंगे तो एल्युमिनियम के पास तो एक एक्स्ट्रा होल होता है जिसका एनर्जी लेवल वैलेंस बैंड के थोड़ा ही ऊपर होता है। तो जरा सोचो, ये इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ फ्री होके नहीं जा पाएगा, क्योंकि रूम टेम्परेचर पर इतना अधिक एनर्जी इसको नहीं मिल पाएगा कि ये इतना सारा एनर्जी गैप को क्रॉस करके फ्री हो जाए, क्योंकि इसको फ्री होने के लिए इतना एनर्जी चाहिए, यहाँ और यहाँ, ये बीच का जो गैप देख रहे हैं एनर्जी, तो इतना सारा एनर्जी चाहिए तब ये फ्री होगा। लेकिन ये इलेक्ट्रॉन जंप करके इस होल में तो जा सकता है, तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन जंप करके इस होल में जाएगा तो इसका मतलब एल्युमिनियम क्या करेगा, इस इलेक्ट्रॉन को अपने होल में खींचेगा। तो एल्युमिनियम चूंकि एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है इसलिए इस पर निगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है, और यहाँ पर एक होल बन जाएगा। मान लीजिए दो एल्युमिनियम एटम है, तो इसके पास भी होल है, ये इलेक्ट्रॉन को भी खींचेगा, निगेटिव चार्ज हो जाएगा, आयोनाइज हो जाएगा। तो अब आप क्या देख रहे हैं, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है लेकिन यहाँ पर चार होल हो गया, यानी होल की संख्या अधिक हो गई, किससे, इलेक्ट्रॉन की संख्या से। तो इसीलिए इसको हम पी टाइप कहते हैं, पॉजिटिव टाइप। इसका मतलब जब हम प्योर सेमीकंडक्टर में ट्राइवेलेंट, ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी यानी एक्सेप्टर इंप्योरिटी मिलाते हैं तो हमारा पी टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। एक्सेप्टर इंप्योरिटी के पास एक एक्स्ट्रा होल होता है जो इलेक्ट्रॉन को इजीली खींच लेता है। कमरे के तापमान पर ही ये सारे एल्युमिनियम एटम आयोनाइज हो जाते हैं। जैसे यहाँ पर कमरे के तापमान पर सारे फास्फोरस आयोनाइज हो गए, यहाँ कमरे के तापमान पर सारे एल्युमिनियम आयोनाइज हो गए, तो एल्युमिनियम निगेटिवली चार्ज्ड हो जाएगा और फास्फोरस पॉजिटिवली चार्ज्ड होगा। चूंकि ये इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो इलेक्ट्रॉन लेगा तो यहाँ होल बन जाएगा। मान लीजिए दो एल्युमिनियम और होता, मान लो चार एल्युमिनियम एटम होता, तो यहाँ से ये दोनों इलेक्ट्रॉन भी उड़ जाता, तो यहाँ छह होल बन जाता। तो इस तरह से आपका होल का संख्या बढ़ जाता है। लेकिन प्योर सेमीकंडक्टर में हमेशा एन ई बराबर एन एच होता है। प्योर सेमीकंडक्टर, शुद्ध अर्धचालक में इलेक्ट्रॉन की संख्या और होल की संख्या बराबर होती है, लेकिन अशुद्ध अर्धचालक में या तो इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक होगी होल की संख्या से, या होल की संख्या अधिक होगी इलेक्ट्रॉन की संख्या से। अब देखिए इतना सारा कहानी सुना है, इसको आप अच्छे से दिमाग में सेट करिए, क्योंकि ये थोड़ा घिचपिच वाला है, इसको अच्छे से याद करिएगा। अब लिखना स्टार्ट करिए।
यहाँ से लिखना है टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर दो टाइप के हो गए, एक हो गया इंट्रिंसिक या प्योर सेमीकंडक्टर। तो इंट्रिंसिक या प्योर सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन की संख्या होल की संख्या बराबर होती है। दूसरा हो गया एक्सट्रिंसिक या डॉप्ड सेमीकंडक्टर, यानी इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में जब हम इंप्योरिटी मिलाते हैं, इंट्रिंसिक का मतलब क्या हो गया, प्योर। तो प्योर सेमीकंडक्टर में जब हम इंप्योरिटी मिलाएँगे तो उसको हम एक्सट्रिंसिक कहेंगे या डॉप्ड सेमीकंडक्टर कहेंगे। ये दो टाइप का होता है, N type, P type. N type negative type जिसमें इलेक्ट्रॉन अधिक हो होल से, पी टाइप पॉजिटिव टाइप जिसमें होल अधिक हो इलेक्ट्रॉन से। अब देखिए एक्सट्रिंसिक या doped semiconductor. The conductivity of pure semiconductor is very low at room temperature. कमरे के तापमान पर जो प्योर सेमीकंडक्टर है उसकी कंडक्टिविटी बहुत कम होती है। To improve its conductivity small amount of impurities are added to pure semiconductor. उसके कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए बहुत कम मात्रा में इंप्योरिटी मिलाया जाता है। This process is called doping and the impurity atoms are called dopants. यह प्रक्रिया को डॉपिंग कहते हैं। जब हम प्योर सेमीकंडक्टर में इंप्योरिटी मिलाते हैं तो इस प्रोसेस को डॉपिंग कहते हैं, और जो इंप्योरिटी हम मिलाते हैं उस इंप्योरिटी को हम डॉपेंट कहते हैं। There are two types of dopant, pentavalent dopant, phosphorus, arsenic, antimony etcetera, trivalent dopant, aluminium, boron, indium etcetera. On the nature of dopant added there are two types of extrinsic semiconductor. तो जो डॉपेंट आपने मिलाया, जो इंप्योरिटी मिलाया, उसके प्रकृति के आधार पर एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर दो प्रकार के होते हैं, एक हो गया एन टाइप, एक हो गया पी टाइप। फर्स्ट है N type semiconductor. When pure semiconductor is doped with a pentavalent impurity then N type semiconductor is formed. जब प्योर सेमीकंडक्टर में हम किसी पेंटावेलेंट इंप्योरिटी से डॉपिंग करते हैं तो एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। In N type semiconductor the number of electrons in conduction band is greater than the number of holes in valence band. N type semiconductor में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की संख्या कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक होती है किससे, वैलेंस बैंड के होल की संख्या से।
The pentavalent impurity is called donor impurity. जो पेंटावेलेंट इंप्योरिटी हम मिलाते हैं उसको डोनर कहते हैं। And its energy level is slightly below the conduction band, और उसका एनर्जी लेवल थोड़ा सा ही नीचे होता है कंडक्शन बैंड के। हेंस, अतः even at room temperature most of the donor atoms gets ionised. इसलिए कमरे के तापमान पर भी जितने भी डोनर है सब इजीली आयोनाइज होते हैं, क्योंकि इसको कम एनर्जी चाहिए। जब ये आयोनाइज होके यहाँ जा सकता है तो ये सब तो और इजीली आयोनाइज हो जाएगा। But, but very few atoms of silicon और जर्मेनियम गेट्स आयोनाइज्ड। लेकिन सिलिकॉन या जर्मेनियम के बहुत कम एटम आयोनाइज हो पाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कितना डोनर इंप्योरिटी है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। इसका मतलब ये 9 फास्फोरस एटम है, 9 डोनर एटम है, प्रत्येक एटम के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पर 9 इलेक्ट्रॉन आएगा, 2 2 4 2 6 2 8 1 9, और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उड़ के आया है, यानी एक इलेक्ट्रॉन तो सिलिकॉन एटम से आया। क्या ये सारा सिलिकॉन एटम आयोनाइज हुआ है? नहीं हुआ है। यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन गया तो ये सिलिकॉन एटम आयोनाइज हुआ। बहुत कम सिलिकॉन एटम आयोनाइज होता है कमरे के तापमान पर, लेकिन जो डोनर एटम है वो सारा का सारा आयोनाइज हो जाता है। देख रहे हैं, क्योंकि इसको कम एनर्जी चाहिए। तो 1 thermally generated electron hole pair, तो ये जो होल बना और ये जो इलेक्ट्रॉन हुआ ये तो कमरे के तापमान पर हुआ थर्मल एक्साइटेशन के द्वारा, plus 9 electron from donor atom, और ये जो 9 इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आप देख रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये 9 इलेक्ट्रॉन कहाँ से आया? ये 9 डोनर से। तो आप देख सकते हैं कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत अधिक है, किससे? वैलेंस बैंड के होल की संख्या से, तो इसलिए इसको एन टाइप कहेंगे। So the conduction band will have most electrons coming from the donor impurity. इसलिए कंडक्शन बैंड में जो अधिकतर इलेक्ट्रॉन आते हैं वो डोनर से आते हैं। यहां पर आप देखिए, ये कंडक्शन बैंड है, ये सीबी है कंडक्शन बैंड, ये वीबी है वैलेंस बैंड। तो कंडक्शन बैंड में जो अधिकतर इलेक्ट्रॉन है, यहाँ 10 इलेक्ट्रॉन है, 10 में से अधिकतर 9 इलेक्ट्रॉन डोनर में से आते हैं और एक इलेक्ट्रॉन केवल थर्मल एक्साइटेशन से आया।
सेकेंड देखिए, P type semiconductor. When pure semiconductor is doped with a trivalent impurity then P type semiconductor is formed. जब हम प्योर सेमीकंडक्टर में डॉपिंग करते हैं किसी ट्राइवेलेंट यानी एक्सेप्टर इंप्योरिटी से डॉपिंग करते हैं तो पी टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। In P type semiconductor the number of holes created in valence band is greater than the number of electrons in conduction band. Conduction band में इलेक्ट्रॉन की संख्या से अधिक होती है वैलेंस बैंड में होल की संख्या। अब देखिए ये सब एल्युमिनियम है, ये सब एक्सेप्टर है, यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7, 7 एल्युमिनियम एटम है। प्रत्येक एल्युमिनियम एटम के पास एक होल है, तो यहाँ पर 7 इलेक्ट्रॉन उड़ के इसके पास चला गया, तो ये एल्युमिनियम एटम क्या हो गया, आयोनाइज, सब पे निगेटिव चार्ज चला गया। 1 2 3 4 5 6 7, और एक इलेक्ट्रॉन उड़ के यहाँ से इसमें गया, तो एक इलेक्ट्रॉन तो thermally generated electron hole pair एक है, और बाकी जो ये आप देख रहे हैं सात इलेक्ट्रॉन, सॉरी सात होल, दो, दो चार, दो छः, एक सात, ये सात होल कहाँ से क्रिएट हुए, तो यहाँ के सात इलेक्ट्रॉन उड़ के एल्युमिनियम में चले गए, सातों एल्युमिनियम में। The trivalent impurity is called acceptor impurity, क्योंकि ये एक्सेप्ट करता है इलेक्ट्रॉन को, and its energy level is slightly above the valence band. और इसकी एनर्जी लेवल, ये जो ई ए, ई ए का मतलब एक्सेप्टर का एनर्जी लेवल, ये जितना भी एल्युमिनियम एटम है ट्राइवेलेंट होता है और ये एक्सेप्टर होता है क्योंकि इसके पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, होल है, और इस होल का एनर्जी लेवल वैलेंस बैंड के जस्ट ऊपर होता है। Hence even at room temperature, hence even at room temperature most of the acceptor atoms get ionized. इसलिए कमरे के तापमान पर ज़्यादातर जो एक्सेप्टर एटम है ये सब एल्युमिनियम एटम आयोनाइज हो जाएँगे, यानी यहाँ होल की संख्या बढ़ जाएगी। But very few atoms of silicon और जर्मेनियम गेट्स आयोनाइज्ड, लेकिन सिलिकॉन या जर्मेनियम के केवल एक एटम यहाँ पर दिखाया गया आयोनाइज होते हुए। So the valence band have most holes coming from the acceptor impurity. इसलिए वैलेंस बैंड में जो ज़्यादातर होल क्रिएट हुआ वो इस एक्सेप्टर इंप्योरिटी के कारण। अगर ये एल्युमिनियम हम नहीं मिलाते तो एक होल यहाँ होता, एक इलेक्ट्रॉन ऊपर होता, तो एन ई बराबर एन एच होता। लेकिन आपने ये इंप्योरिटी मिलाया, आपने एल्युमिनियम एटम मिलाया, इसके वजह से यहाँ पर 7 होल एक्स्ट्रा बढ़ गया, तो इसका मतलब N H greater than N E, तो यही हो गया आपका पी टाइप। अब हिंदी मीडियम वाले बच्चे लिखिए टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर।
चलिए आज का टॉपिक यहीं ख़त्म हुआ। आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए। Thank you.